5 जूलाई 2001 को केरल में हुई थी खून की बारिष, जिसे रेड रेन के नाम से भी जाना जाता है जब लाल बारिष के पानी को टेस्ट किया गिया, तो सब के होश उड़ गए टेस्ट में पाया गया है कि ये सिर्फ पानी नहीं था, इस पानी में जीवन होने के साक्षी मिलने हैं पानी में जीवन के साक्षी मिलने के बाद लगा कि अगर ये खून है तो इसमें DNA भी होगा वे ग्यानिकों ने उसमें DNA तलाशने की कोशिश भी किये लेकिन वे असफल रहे लेकिन जब साल 2012 में फिल जाच की गई तो साइन्टिस्ट को 6 DNA मिले अभी भी ये पता नहीं चल पाया है कि ये वारिश क्यों होई थी